नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के डेली राउंड अप शो में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। हमारी पहली खबर में हम बात करेंगे Faridabad की। Supreme Court के आदेश के पाँच हफ्ते बाद खोरी गाँव में घरों को तोड़े जाना शुरू। Supreme Court ने यूपी सरकार को भेजा नोटिस, कांवड़ यात्रा स्थगित न करने के फैसले का लिया स्वतः संज्ञान। हमारी तीसरी खबर यूपी से। पाँच हजार से अधिक जल निगम कर्मियों को नौकरी एवं पेंशन से महरूम होने का डर। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में अड़तीस हजार सात सौ बयानवे नए मामले, 624 मरीजों की मौत। हरियाणा के Faridabad के खोरी गाँव में कथित अवैध निर्माण के खिलाफ Supreme Court ने छह हफ्ते के बाद निवासियों को हटाने का आदेश दिया था, जिसके तहत पांच हफ्ते बाद ही आज 14 जुलाई को प्रशासन ने मकानों को ढहाना शुरू कर दिया। इस कार्रवाई में नगर निगम के तोड़फोड़ दस्ते के अलावा केंद्रीय फोर्स, Faridabad पुलिस तथा अन्य जिलों से आई रिजर्व फोर्स मौजूद रही। Faridabad ट्रैफिक पुलिस ने सुबह से ही दिल्ली Faridabad शूटिंग रेंज की ओर जाने वाली सड़कों को बंद कर दिया तथा वाहनों को पुल प्रहलादपुर की तुगलकाबाद वाली सड़क पर मोड़ दिया था। यह कार्रवाई बारिश के कारण रुक गई, मगर हालात देखकर यही लग रहा है कि करीब दस हजार परिवारों को बिना कोई आसरा दिए बेघर करने की प्रक्रिया अब शुरू हो गई है। आपको बता दें कि दिल्ली Faridabad बॉर्डर पर बसे खोरी में 125 एकड़ जमीन है, जिसके 80 एकड़ पर करीब 10,000 परिवारों को कई दशकों से रह रहे हैं। 7 जून को Supreme Court ने आदेश दे दिया था कि इन 10,000 परिवारों को वहां से हटा दिया जाए, जिसके खिलाफ लगातार विरोध भी हुए और अभी भी जारी हैं। इस बीच आज घरों को तोड़े जाने के विरोध में दिल्ली के नागरिक समाज ने कई छात्र और युवा संगठनों के साथ हरियाणा भवन में विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि महामारी के बीच खोरी गांव से लोगों को जबरन बेदखल करना मानवाधिकारों के उल्लंघन है। हरियाणा के मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें चल रही बेदखली और मकानों को तोड़े जाने पर तत्काल कार्रवाई की मांग की गई है। दिल्ली स्थित मंडी हाउस में भारी बारिश में प्रदर्शन करने आए लोगों ने कहा कि खोरी गांव के मजदूर वर्ग की आबादी पर इन हमलों का हर कीमत पर विरोध किया जाएगा। उन्होंने मांग रखी कि खोरी गांव में लोगों के बुनियादी मानवाधिकार को कायम रखते हुए हरियाणा सरकार को सकारात्मक हस्तक्षेप करना चाहिए।
Supreme Court ने Uttar Pradesh सरकार को कोरोना महामारी के बीच कांवड़ यात्रा की अनुमति देने के फैसले पर नोटिस जारी करते हुए उनसे जवाब मांगा है। मामले का स्वतः संज्ञान लेते हुए न्यायाधीश रोहिंटन एफ नरीमन की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा कि इस बारे में शुक्रवार 16 जुलाई, जुलाई को सुनवाई होगी। कोरोना के मामले अभी एकदम कम नहीं हुए हैं और तीसरी लहर का आना भी लगभग तय माना जा रहा है। इसके बावजूद Yogi Adityanath सरकार ने मंगलवार को कोविड दिशा निर्देशों का पालन करते हुए राज्य में 25 जुलाई से कांवड़ यात्रा निकालने की अनुमति दे दी थी। हालांकि इसके कुछ ही घंटे बाद उत्तराखंड सरकार ने कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को ध्यान में रखते हुए इस वर्ष भी कांवड़ यात्रा को रद्द कर दिया। इस वर्ष उत्तराखंड सरकार को महाकुंभ को जारी रखने के फैसले को लेकर कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद कोरोना की दूसरी लहर से देश के हालात बेकाबू हो गए थे। हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे फिर से Uttar Pradesh की। जी हाँ, Uttar Pradesh में Yogi Adityanath के नेतृत्व वाली सरकार द्वारा 1300 जल निगम कर्मचारियों की नियुक्ति को रद्द कर देने के महीनों बाद विभाग के लगभग 5000 कर्मचारियों को भी नौकरी जाने का भय सता रहा है। गौरतलब है कि जल निगम कर्मचारियों को नियुक्त समाजवादी पार्टी की हुकूमत के दरमियान की गई थी, जिन्हें योगी सरकार ने चयन प्रक्रिया में अनियमितता बरत जाने का हवाला देते हुए बर्खास्त कर दिया है। ये कर्मचारी जिनकी अधिकतर अवस्था 50 साल से भी अधिक है, वे जल निगम के तकनीकी एवं गैर तकनीकी विभाग में pump operator, hand pump mechanic, fitter, helper, चौकीदार, ड्रिलर, कंप्रेसर ड्राइवर के रूप में काम करते रहे हैं। उन्हें डर है कि उन्हें पेंशन एवं रिटायरमेंट के पहले भत्ते भी नहीं मिलेंगे। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath एवं Uttar Pradesh जल निगम के प्रबंध निदेशक अनिल कुमार के बीच 9 फरवरी को हुई बैठक के बाद क्षेत्र में काम करने वाले इन 5000 कर्मचारियों को विभाग में सरप्लस माना गया और उन्हें अनुपयोगी घोषित कर दिया गया। इनके वेतन और पेंशन के भुगतान में आ रही वित्तीय कठिनाइयों को देखते हुए विभाग ने फैसला किया कि फील्ड में काम करने वाले सभी जल निगम कर्मियों को पंचायती राज एवं नगर निगम निकायों में समंजित किया जाएगा। इस बारे में अनिल कुमार द्वारा एक आदेश भी जारी किया गया था। प्रबंध निदेशक अनिल कुमार के मुताबिक जल निगम लगातार वित्तीय संकट से गुजर रहा है, जिसके चलते अपने कर्मचारियों की सैलरी एवं पेंशन का भुगतान करना कठिन हो गया है। ऐसी स्थिति में ये जो सरप्लस कर्मचारी है उन्हें अन्य विभाग में शिफ्ट किया जा रहा है। हालांकि इस आदेश के जारी होने के 5 महीने गुजर जाने के बाद ये जल निगम कर्मी पंचायती राज एवं नगर निगम निकायों में ज्वाइन करने के लिए सरकारी अधिसूचना जारी किए जाने का इंतजार ही कर रहे हैं। उनका आरोप है कि उनकी सेवानिवृत्ति में जबकि महज 4-5 साल ही बाकी रह गए हैं, ऐसे में उन्हें दूसरे विभाग में स्थानांतरित किए जाने का निर्णय बिना किसी पूर्व सूचना के लिए किया गया है। इससे लगता है कि सरकार की मंशा कर्मचारियों को प्रताड़ित करने की है।
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 14 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अड़तीस हजार सात सौ बयानबे नए मामले दर्ज किए गए हैं और 624 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित इकतालीस हजार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 2832 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ नौ लाख छियालीस हजार चौहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख ग्यारह हजार चार सौ आठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव दो आठ फीसदी यानी तीन करोड़ एक लाख चार हजार सात सौ बीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव तीन आठ फीसदी यानी चार लाख उनतीस हजार नौ सौ छियालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अड़तीस करोड़ छिहत्तर लाख संतानवे हजार नौ सौ पैंतीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से सैंतीस लाख चौदह हजार चार सौ इकतालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।